इस वीडियो में हम लोग class 4 science का chapter 4 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है tyohar aur bhojan। ठीक है, tyohar aur bhojan। त्यौहार है तो अच्छे अच्छे पकवान तो बनते ही हैं। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप class 4 ENGLISH HINDI का पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिए प्लेलिस्ट का, तो सारे चैप्टर बना चुके हैं। और ये chapter 4 है तो चैप्टर 1 2 3 का वीडियो बना चुके हैं। अगर नहीं देखे हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक देते हैं प्लेलिस्ट का, तो जाके देख लीजिए। तो देखिए 1 है, नीचे कुछ त्योहारों के चित्र बने हैं, प्रत्येक के नीचे उनका नाम लिखिए। तो देखिए ये चित्र क्या है, दिवाली है, यहाँ दिवाली लिखिएगा। आगे देखिए ये क्या है, ये क्रिसमस है, तो यहाँ क्रिसमस लिखेगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये ईद हो गया और ये हो गया होली। ठीक है, तो लिख लीजिएगा खाली स्थान में, यहाँ लिखेगा ईद, यहाँ लिखेगा होली। उसके बाद देखिए 2, ठीक है, तो चलिए आपको सारा बताते हैं। अगर आप इसका प्लेलिस्ट चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिए हैं, वहाँ से जाकर है ना डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, 2 देखिए, इन त्योहारों के अलावा भी बहुत सारे क्षेत्रीय पर्व और त्यौहार होते हैं। फोटो तो चार ही दिया हुआ, तो इसका मतलब ये थोड़ी कि पर्व बस चार ही हुआ है। तो वही बोला जा रहा है कि ढेर सारे पर्व और हैं जिनको लोग मिलजुल कर मनाते हैं। आपके यहाँ और कौन-कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं? तो देखिए क्या-क्या त्यौहार मनाए जाते हैं। तो देखिए छठ हो गया, लक्ष्मी पूजा, छठ तो हमारे यहाँ मनाया ही जाता है बहुत धूमधाम से, बिहार का अपना पर्व है, ठीक है ना, अपना यानी एकदम दबदबा वाला। छठ हो गया, लक्ष्मी पूजा, दुर्गा पूजा, शिवरात्रि, गणेश चतुर्थी और सरस्वती पूजा, ढेर सारे पर्व हैं। उसमें से बस 6 गो लिखे हैं। आगे देखते हैं क्या-क्या लिखा हुआ है। तरह तरह के पकवान, प्रत्येक पर्व त्यौहार के मौके पर खास तरह के पकवान बनाए जाते हैं। सब मिलकर साथ में खाना खाते हैं। नए नए कपड़े व तरह तरह के पकवानों का पूरा मज़ा तो आप लोग उठाते हैं। तो आप लोग क्या हर कोई उठाते हैं, अच्छे अच्छे पकवान खाने को मिलते हैं। तो 3 में क्या बोला जा रहा है, आपको कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है? इन इस दिन यानी इन दिन, इन दिन या इस दिन घर में कौन-कौन से पकवान बनाए जाते हैं? तो देखिए हमको छठ का त्यौहार सबसे अच्छा लगता है। आपको कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है आप कमेंट बॉक्स में बताइए। और इस दिन घर में ठेकुआ, लड्डू, खीर, निमकी आदि पकवान बनाए जाते हैं। तो देखिए आगे, आगे क्या बोला जा रहा है, 4 नीचे सारणी में कुछ पकवानों का नाम दिए गए हैं। आपको बताना है कि ये पकवान किस त्यौहार पर बनाए व खाए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए पुआ है ना, वो होली में खाया जाता है, सत्तू मेष क्रांति में, लड्डू धान का लावा है ना दीपावली में, दही चूड़ा तिलकुट किस में, मकर संक्रांति में, रोट मलीदा रामनवमी में, केक क्रिसमस में, खिचड़ी मकर संक्रांति में, ठीक है। तो इस तरफ क्या था, इस तरफ पकवान थे और इस तरफ क्या त्यौहार थे, ठीक है, त्यौहार। अब आगे देखिए और भी है, दस गो है ना। हलवा है ना ईद के दिन खाते हैं, मड़ुआ की रोटी जितिया के दिन, झिंगनी की तरकारी जितिया के दिन। तो ये सब किसी खास है ना, मतलब पर्व पे ना कोई ना कोई खास जो होता है ना भोजन बनाया जाता है। फाइव देखिए, शादी विवाह में भी तरह तरह के पकवान बनते हैं। आप भी किसी शादी विवाह में गए होंगे, हाँ गए हैं, वहाँ आपने क्या क्या खाया? तो क्या क्या खाया? दही बड़ा, लिट्टी चोखा, चाउमीन मंचूरियन, पानी पूरी, मिठाई, पूरी सब्जी, ठीक है। तो ढेर सारे पकवान बनते हैं, तो आप और भी पकवान लिख सकते हैं। सिक्स देखिए, सिक्स में बोला जा रहा है घर में, ठीक है, सिक्स में बोला जा रहा है घर में घर के सदस्य मिलकर खाना बनाते हैं। शादी विवाह या भोज भात में भोजन कौन कौन बनाता है? तो भोजन कौन कौन बनाता है? शादी विवाह या भोज भात में ठेकेदार अपने हलवाई से भोजन बनवाता है, ठीक है। हम सब ठेकेदार को पैसा दे देते हैं और ठेकेदार अपने जो हलवाई रखे हुए रहता है तो उसे भोजन बनवाता है। सेवन देखिए, इतने लोगों को भोजन एक साथ कैसे खिलाया जाता है? तो इतने लोगों को क्या पंक्ति में बैठाकर खिलाया जाता है या टेबल पर सजाकर भोजन एक साथ खिलाया जाता है, ठीक है। गांव में क्या होता है, वो ज़मीन पर ही खिला दिया जाता है, ठीक है, जब भोज वोज होता है, टेबल कुर्सी का कोई चिंता ही नहीं है। जूठे बर्तनों की साफ सफाई कौन करता है? तो देखिए जूठे बर्तनों की साफ सफाई ना ठेकेदार का आदमी करता है। वो बारह चौदह साल का बच्चा वो रखे हुए रहता है, कोई पंद्रह साल का बच्चा वो क्या वो ठेकेदार का आदमी तो साफ कर देता है। नाइन देखिए, विद्यालय में भोजन, क्या आपके विद्यालय में भी एक साथ भोजन कराया जाता है? अगर हाँ तो बताइए। तो सरकारी विद्यालय में तो कराया ही जाता है। देखिए उत्तर लिखेंगे, आप विद्यालय में किस समय भोजन करते हैं? तो मैं लिखेंगे, मैं विद्यालय में दोपहर के समय भोजन करता हूँ। दोपहर के समय मिड डे मील मिलता है दोपहर के समय ना। आपके विद्यालय में भोजन कौन कौन बनाता है? कौन बनाता है? तो मेरे विद्यालय में भोजन रसोइया बनाती है। कौन? रसोइया। भोजन बनाने के लिए एक अलग से रहता है ना। आपके विद्यालय में भोजन कैसे परोसा जाता है? तो उत्तर लिखेंगे, मेरे विद्यालय में छात्र छात्राओं को पंक्ति में बैठाकर भोजन परोसा जाता है। पंक्ति में बैठाकर, ठीक है ना, ताकि मार धाड़ नहीं हो। फोर देखिए, आपके विद्यालय में किस दिन कौन कौन सा भोजन परोसा जाता है? ठीक है, तो कौन कौन सा परोसा जाता है ये आप खुद भी लिख सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। देखिए सोमवार के दिन क्या होता है, चावल और सोयाबीन सब्जी मिलता है। मंगलवार के दिन चावल सांभर मिलता है। बुधवार के दिन कढ़ी चावल मिलता है, ठीक है, बुधवार के दिन। बृहस्पतिवार के दिन चावल सब्जी युक्त दाल मिलता है। शुक्रवार के दिन तहरी मिलता है, चावल आलू सोयाबीन की सब्जी और अंडा भी मिलता है ना।
ठीक है, अंडा भी, तो इसमें अंडा भी लिख सकते हैं और करके यहाँ पर अंडा भी लिख सकते हैं। शनिवार को क्या मिलता है? खिचड़ी चोखा मिलता है, ठीक है। अब आगे देखिए, आपके विद्यालय में दोपहर का भोजन मिलता होगा। हाँ जरूर मिल, मिलता ही है, जरूर मिलता है। कुछ ऐसे भी आवासीय विद्यालय हैं जहाँ बच्चे रहकर पढ़ते हैं, यानी हॉस्टल। उनके सुबह शाम दोपहर रात के भोजन की व्यवस्था नहीं, मतलब वहीं रहती है। सुबह शाम दोपहर रात का भोजन है ना की व्यवस्था वहीं पर रहता है। हॉस्टल में तो व्यवस्था रहता ही है। क्या आपके आसपास कोई आवासीय विद्यालय है? तो मेरे आसपास तो आवासीय विद्यालय, हम पटना में रहते हैं तो ढेर सारा है हॉस्टल। आपस में चर्चा करके लिखिए कि आवासीय विद्यालय में भोजन की व्यवस्था किस प्रकार की जाती है। तो देखिए, आवासीय विद्यालय में ढेर सारे बच्चे रहते हैं ना, तो खाना बनाना किसी एक के बस की बात नहीं है। तो भोजन तैयार करने के लिए रसोइया होते हैं, रसोइया। एक निश्चित समय पर सभी छात्रगण भोजन करने के लिए भोजन कक्ष में आते हैं, एक निश्चित समय पर, ठीक है। तो आगे देखते हैं किताब में क्या लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए किताब में क्या बनाया हुआ है। यहाँ पर पटना साहिब हरमंदिर का चित्र ये दिया हुआ है, और यहाँ पर लंगर खाते भक्त दिए हुए हैं। ये पंजाबी लोग हैं ना, लंगर में खाना खिलाते हैं। तो देखिए क्या क्या बोला जा रहा है यहाँ पर। सिखों के पूजन स्थल को गुरुद्वारा कहते हैं। चलिए हमसे जहाँ पूजा करने जाते हैं ना मंदिर, जो आ, जो हिंदू जहाँ जाते हैं पूजा करने के लिए मंदिर, और जो मुस्लिम पूजा करने जाते हैं, प्रार्थना करने चाहते हैं, ठीक है, तो उसको क्या मस्जिद बोलते हैं। उसी प्रकार से क्या सिखों के पूजन स्थल को गुरुद्वारा कहा जाता है। पटना साहिब में जहाँ सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, वहाँ एक बहुत बड़ा गुरुद्वारा है जो तख्त हरमंदिर साहिब कहलाता है। क्या कहलाता है? तख्त हरमंदिर साहिब कहलाता है, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि पटना के पटना सिटी में ना गुरु सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, इसलिए एकदम एक बड़ा गुरुद्वारा है जिसको तख्त हरमंदिर साहिब कहते हैं। यहाँ सभी श्रद्धालु भक्तों के लिए भोजन की व्यवस्था होती है जिसे लंगर कहा जाता है, ठीक है। लंगर में सभी लोग एक साथ बैठकर भोजन करते हैं। भोजन सामग्री लाने, धोने, काटने, पकाने एवं परोसने का काम भी सभी मिलकर करते हैं, क्योंकि लंगर में ढेर सारे लोगों को खिलाया जाता है ना, तो एक आदमी के बस की बात नहीं है कि खाना बना के खिला दें, तो सभी मिलजुल कर काम करते हैं। बर्तनों की सफाई का कार्य भी लोग स्वयं ही करते हैं, और अगर पत्तल भी खिलाया जाता है तो तो कोई दिखते नहीं है। यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ पर पत्तल भी खिलाया जा रहा है, तो धोने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, खाली यही धोना पड़ेगा, है ना, जिसमें खाना क्या बट रहा है या फिर खाना बन रहा है। लंगर की पूरी व्यवस्था लोगों के सहयोग पर निर्भर सहयोग पर आधारित होती है। बहुत सारे लोग ना डोनेशन देते हैं, ठीक है, जो जो अमीर अमीर लोग होते हैं ना, तो वो डोनेशन देते हैं, तो उसी से ये सब क्या होता है, ये जो है ना, खाना बनाने का जो कार्य है ना, ये खाने खिलाने वाला, वो क्या वो आसानी से चलता है, ठीक है। तो लंगर की व्यवस्था हो पाती है। तो इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है।